तो हे गाइस, मैं हूं KKz और आप देख रहे हैं मेरा channel KKz Productions Surface. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ प्रोडक्ट है उसका रिव्यू करेंगे और मैं बताऊंगा कि ये जो प्रोडक्ट है आप देख सकते हैं प्रोडक्ट जो है, प्रोडक्ट जो है उसका आप किस चीज़ के लिए यूज़ करेंगे। या देखिए हमारे पास यहाँ पर जो R R S R S tech का जो डाइस कटर है वो हमारे पास एक प्रोडक्ट है, देख सकते हैं यहाँ फुली मेटल है, ठीक है। और इस वीडियो में मैं सब कुछ बताऊंगा कि इस प्रोडक्ट का एक्चुअल में यूज़ कहाँ होता है, इसकी प्राइजेस के बारे में बताऊंगा और आप आ, कैसे कहाँ से आप इसे सस्ते में बाई कर सकते हैं, ठीक है, बताऊंगा सब कुछ इस वीडियो में। तो वीडियो में तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड मैं आपसे थोड़ा सा गुजारिश करना चाहता हूँ, यदि आपने यदि आप हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड, वीडियो वीडियो के वीडियो में कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, आप देख सकते हैं एक डाइस कटर है, ठीक है। और सबसे पहले इस कटर का यूजेस के बारे में देख लेते हैं। इस जो कटर है वो आपका यूज़ किया जाता है बेसिकली आईडी कार्ड के लिए, ठीक है। जब भी आप आईडी कार्ड इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, ठीक है, आईडी कार्ड बनाने का काम करते हैं तो आपको पता होगा कि जो आईडी कार्ड की जो शार्प कटिंग होती है आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। आईडी कार्ड की जो शार्प कटिंग होती है वो इसी शेप में होगी, ठीक है। आप कैंची से भी आप काट सकते हैं, कैंची से भी काट सकते हैं, लेकिन कैंची से वो प्रॉपर कटिंग नहीं होती है। इसी के लिए डाइस कटर का यूज़ किया जाता है, डाइस कटर का यूज़ किया जाता है ताकि आप प्रॉपर ढंग से आईडी कार्ड का जो जो कटिंग है वो कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर जो आईडी कार्ड है वो इसमें आपका ड्रैगन सीट को भी कट कर सकता है, ठीक है। और इसमें करीबन करीबन आपका ढाई सौ एम एम तक की जो कटिंग है वो हो जाती है इसके अंदर, ठीक है। काफ़ी मोटे थिकनेस की भी पेपर इसके अंदर कट हो जाती है, ठीक है। यदि हम ड्रैगन सीट की बात करें तो ड्रैगन सीट भी इसके अंदर कट हो जाएगी, ठीक है। और इसकी बॉडी वगैरह की बात कर लें तो देख सकते हैं जो बॉडी है फुली मेटल है और पूरी लोहे की बॉडी है, आप देख सकते हैं पूरी तरीके से, ठीक है। ये पूरी जो बॉडी है पूरी लोहे की बॉडी है, मेटल की बॉडी है, ठीक है। और काफ़ी शार्प कटिंग है इस आ, जो आईडी कटर है इसका। देखिए फ्रेंड्स, यदि आप कोई आईडी आईडी बनाने का काम करते हैं तो फास्ट काम के लिए आपको जो होता है कि आपको आईडी कटर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। आप इसमें नॉर्मल पेपर भी कट कर सकते हैं, जो नॉर्मल फ़ोटो पेपर आते हैं, यदि उस पेपर का यूज़ कर रहे हैं आईडी कार्ड बनाने के लिए तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। सिंपली तरीके से यहाँ कट करेंगे आप, ठीक है, इसके अंदर डालेंगे और कट करेंगे तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं आप। और यदि हम बात कर लें ड्रैगन सीट की तो ड्रैगन सीट की भी कट कर सकते हैं आप। ड्रैगन सीट का जो मोटा थिकनेस होता है उससे भी आप इसमें कट कर सकते हैं। सिंपली तरीके से आपको प्रेस करना है बस एक बार, ठीक है। इसको प्रेस करेंगे और वो कट हो जाएगा। इसके अंदर आपको इंटर करना पड़ेगा, ठीक है। और यदि हम इसकी वेट की बात कर लें तो करीबन करीबन ये आपको साढ़े या तीन केजी तक आपको मिल जाएगा। तीन केजी तक ये प्रोडक्ट आपको होगी, फुली मेटल है, लोहे की बॉडी है पूरी की पूरी, ठीक है। और ये आर ए आर एस टेक की कंपनी है और ये, ये आपको किसी भी ऑनलाइन मार्केट में मिल जाएगा, ठीक है। ऑफलाइन भी आप बाई कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे ऑनलाइन बाई किया हुआ है आपके फ्लिपकार्ट से, ठीक है। अमेजॉन में भी आपको मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट के अंदर भी मिल जाएगा। मैं इसके प्राइजेस के बारे में भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये कमाल की आईडी कार्ड कटर है, यदि आप आईडी कार्ड का काम कर रहे हैं तो आपको ये मशीन लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। अब चाहे इसमें आप फोटो पेपर को कट करें, चाहे 180 जीएसएम के फोटो पेपर को भी कट करें, या फिर मोटे थिकनेस की जो ड्रैगन सीट आती है जब उसको आप आईडी कार्ड में कन्वर्ट कर लें उसके बाद भी इसको आप सिंपली तरीके से कट कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं जाना है आपको, ठीक है। इसके या देख सकते हैं यहाँ पर इसकी ब्लेड्स वगैरह, यहाँ पर ब्लेड्स वगैरह इसकी लगी हुई है, ठीक है। मैं आपको एक पेपर कट करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो मेरे पास एक कैंची है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और मैं इस पेपर को प्रॉपरली इसमें इंसर्ट होने इसमें इंसर्ट होने टाइप से इस पेपर को मैं कट कर लेता हूँ एक बार, ठीक है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं मैं इस पेपर को कट कर लेता हूँ। ये कमाल की डाइस कटर है फ्रेंड, यदि आप आईडी कार्ड का काम कर रहे हैं तो आपको इस कटर की जरूरत पड़ने ही वाली है, क्योंकि इस कटर के बिना आप आईडी कार्ड का काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं इस प्रोडक्ट को पूरी तरीके से, ठीक है। अब आपको सिंपली तरीके से बस प्रेस करना है इसके अंदर इंटर करने के बाद, ठीक है। और फास्टली काम करना चाहते हैं तो आपको डाइस कटर की जरूरत पड़ेगी। इस जो आईडी कार्ड कटर है काफ़ी अच्छी आईडी कार्ड कटर है और फुली मेटल है। आप देख सकते हैं इसका जो यहाँ से जो इसका जो ब्लेड है वो भी प्रॉपर साफ दिखाई दे रहा है और सिंपली तरीके से यहाँ पर आप कट कट कर सकते हैं। तो मैं एक बार कट करके आपको दिखाता हूँ। सिंपली तरीके से आप इसी तरीके से आप आईडी कार्ड होगा तो आईडी कार्ड यदि है आपका दो, दो साइड आपने आईडी कार्ड रखा तो उसके बीच में आप थोड़ा सा गैप दें ताकि आप कैंची से उसे काट लें। उसके बाद आप क्या करेंगे, सिंपली तरीके से जो अपने पेपर को सिंपली तरीके से आप इंसर्ट करेंगे इसके ऊपर। देखिए मैं पेपर को इंसर्ट कर रहा हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। सिंपली तरीके से आप पेपर को इंसर्ट करेंगे, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और पेपर जैसे इंसर्ट हो जाएगा आप देख सकते हैं कट कर, कट कर, कट करने के लिए आप सिंपली तरीके से देखिए इसको प्रेस करेंगे और आपका देखिए जो कटिंग है देख सकते हैं आईडी कार्ड के बराबर कटिंग आपका हो चुका है। आप देख सकते हैं फ्रेंड, देख सकते हैं आप यहाँ से ये सिंपली तरीके से देखिए कट हो चुका है। आप देख सकते हैं इसके कटिंग को, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आप अपना जो आईडी कार्ड कटर कटिंग है वो कर सकते हैं। मैं कुछ और पेपर यहाँ पर कुछ और चीज़ें इंसर्ट करके एक बार आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं। फिर से मैं एक बार इंसर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अभी क्या है, बहुत दिन बाद मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ तो इंसर्ट होने में तो थोड़ी सी मोटी पेपर रहेगी फ्रेंड तो ये ईजी जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी पतली पेपर मैंने यूज़ कर रहा हूँ, इसके चलते थोड़ा सा इंसर्ट में यहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन आप धीरे धीरे करके इसे इंटर कर लें, ठीक है। मैं एक बार और करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है फ्रेंड। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं फिर से एक बार देखिए मैं इंसर्ट कर दिया हूँ और आप देख सकते हैं मैं इसे आपको सामने से करके दिखा रहा हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये जो है आपके पेपर को कट कर रहा है। आपके आपको देखिए आईडी का जो हाइट विड्थ होता है वैसे ही होता है, देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप कैमरा में थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन जो हाइट विड्थ होता है वो इतना ही होता है। और इसमें इजी तरीके से आप आईडी कार्ड का काम कर सकते हैं, ठीक है। आप आईडी कार्ड का काम करके सिंपली तरीके से इसमें कटिंग कर सकते हैं, ठीक है, और अपने कस्टमर को दे सकते हैं। इससे इस आईडी कार्ड का यूज़ करने से फ्रेंड आपको फ़ायदा ये होगा कि आप जल्दी से आईडी आईडी को कट कर सकते हैं और जल्दी से अपना जो है प्रोडक्ट वो आप बना सकते हैं, ठीक है। अपना जो आईडी कार्ड का काम कर रहे हैं ये जल्दी काम करने के लिए है, ठीक है। कैंची वगैरह से फ्रेंड नहीं होता है क्योंकि इसमें प्रॉपर शेप में आपको नहीं कटने वाली है। आप देख सकते हैं इसका शेप देख सकते हैं किस तरीके से आपको ये कट रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से आपको कटिंग मिल रही है, ठीक है। तो आप यदि आईडी कार्ड का काम करते हैं, आईडी इंडस्ट्रीज से काम कर रहे हैं, तो आपको सिंपली तरीके से इस कटर की जरूरत पड़ने वाली है और इस कटर का यूज़ आप सिंपली तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। और इस कटर के प्राइस के बारे में बात करें तो एक कटर आपको चौबीस सौ रुपये में फ्रेंड मिल जाएगा ऑनलाइन, क्योंकि मैंने इससे अभी दो महीना पहले बाई किया हुआ था, लेकिन मैं इसका यूज़ नहीं कर रहा था। लेकिन एक जो है आपको मार्केट में जो है वो आपको करीबन करीबन चौबीस सौ रुपये में मिल जाएगा। और कुछ क्या होता है कि ऑनलाइन मार्केट में फ्रेंड फ्लक्चुएट होते रहता है इसका रेट, ठीक है। अमेज़न में कभी कुछ रेट हो जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा, लेकिन मैंने इसे ऑनलाइन जो है फ्लिपकार्ट से चौबीस सौ समथिंग में बाई किया हुआ है, ठीक है। तो आप इसी तरीके से इसे ऑनलाइन बाई कर सकते हैं या फिर आप लोकल मार्केट से भी बाई कर लें। लोकल मार्केट से आप बाई करेंगे तो सिंपली थोड़ा सस्ता में मिल जाएगा आपको। और एक काफ़ी कमाल का प्रोडक्ट है, यदि आप आईडी कार्ड इंडस्ट्रीज से डिपेंड बिलोंग्स करते हैं तो आप सिंपली तरीके से इस कटर को लें और अपना काम जल्दी से जल्दी करें, ठीक है। क्योंकि आप आईडी कार्ड का काम कर रहे हैं तो आपको इस प्रोडक्ट को लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज आपको शार्प कटिंग नहीं मिलने वाली है, ठीक है। आप सिंपली तरीके से बस आपको कट करना है और यदि आपने उस डबल साइड पेपर यूज़ किया हुआ है तो आपको सिंपली तरीके से इसे सिम निकालना है और अपना जो भी डोम है उसके ऊपर आपको इंसर्ट कर देना है, उसके बाद आईडी कार्ड का काम हो जाएगा। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा डाइस कटर के बारे में, आईडी कार्ड कटर के बारे में। तो फ्रेंड इसी तरह के इंटरेस्टेड वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।